Good morning my dear students, how are you? I hope all of you are very good. My dear students, आज हम प्रोजेक्ट वर्क करेंगे, पर प्रोजेक्ट वर्क करने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शन है जिनका हम ध्यान रखेंगे। पहली ये है कि जो प्रोजेक्ट बुक होगी, जो आप प्रोजेक्ट नोटबुक होगी हमारी, वो हमारी क्लास वर्क और होमवर्क की नोटबुक से अलग होगी, ठीक है, डिफरेंट होगी। दूसरी ये है कि हमारी जो प्रोजेक्ट नोटबुक होगी उस पर हम ब्लैक पेपर से उसको हम कवर करेंगे, ठीक है, ब्लैक पेपर से उसको हम कवर करेंगे। थर्ड ये है कि जो हमारी प्रोजेक्ट नोटबुक होगी उसके जो पेजेस होंगे वो कुछ इस तरीके से होने चाहिए कि एक साइड से वो जो पेज है वो ब्लैंक होना चाहिए और दूसरी साइड से जो पेज है वो लाइनिंग वाला होना चाहिए, ठीक है, एक साइड से लाइनिंग वाला, दूसरी साइड से blank.
Instructions for project notebook.
My dear students, आज हम करेंगे प्रोजेक्ट वर्क। प्रोजेक्ट वर्क में हमारे तीन प्रैक्टिकल हैं। ये तीन प्रैक्टिकल मैं आपको करके दिखाऊंगी। ये तीन प्रैक्टिकल हम पहले भी चैप्टर फोर में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल यानी एम एस एक्सेल में हम कर चुके हैं। अब आपका ये रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। ये मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे किस तरीके से ये आएगा और आपको क्या करना है अपनी वर्कबुक में जो प्रोजेक्ट नोटबुक है उसमें ये आपको करना है, ठीक है। तो ये पहला प्रैक्टिकल जो है ये हमारा ये है जनरेटिंग the number series. हमारा कैसे आएगा देखो, ये अब आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है। अब इसको हमको वापस डिलीट करके किस तरीके से हम इसको वापस से लेकर आएंगे। देखो अब यहाँ पे generating the number series, number series generate करनी है। हम सेवन के अलावा कोई और भी ले सकते हैं, ठीक है। और वन टू टेन हमने लिया है क्योंकि टेबल जो है हम यूज कर, यूज करते हैं वो टेन तक ही करते हैं, ठीक है। सेवन वन जा सेवन एंड सेवन टेन जा सेवेंटी, ठीक है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, सेवन लिख दिया, फोर्टीन लिख दिया। अब क्या करा, हम इसके लिए सेवन की जगह सिक्स, थर्टीन कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। और नंबर सीरीज है हमारा टेबल ही नहीं, हम यहाँ पे ऐड के लिए भी ले सकते हैं, सिक्स प्लस थ्री नाइन, तो अब क्या होगा, प्लस थ्री प्लस थ्री हो जाएगा, यानी nine plus three twelve, twelve plus three fifteen, इस तरीके से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले ये जो दो हमने एटलीस्ट हमें दो नंबर जरूर लिखने चाहिए, ठीक है। बिना दो नंबर के ये नहीं होगी। दो नंबर लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको ड्रैग करेंगे। जैसे हम ड्रैग करेंगे ऑटोमेटिकली सेवन का टेबल आ जाएगा। ये देखो इस तरीके से क्या ये है जनरेटिंग the number series. या हम असेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में, प्लस में, माइनस में, टेबल में, मल्टीप्लाई में, किसी भी तरीके से करेंगे सबका रिजल्ट एग्जैक्ट सही आएगा, एक्यूरेट आएगा, ठीक है। अब सेकंड जो हमारा प्रैक्टिकल है वो है हमारा generating the series for days. हम डेज की जगह यहाँ मंथ भी ले सकते हैं, मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, इस तरीके से भी, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि हमें जनवरी से ही लेना है, हम मार्च से भी स्टार्ट कर सकते हैं, जून से भी स्टार्ट कर सकते हैं, दिसंबर से भी स्टार्ट कर सकते हैं। देखो ठीक है, यहाँ पे हमने सीरियल नंबर लिख दिया, नंबर ऑफ डेज लिख दिया। अब हमें पता है कि डेज सेवन ही होते हैं इसलिए हमने सेवन ही लिखे हैं। हम क्या करेंगे, मंडे और ट्यूसडे को यहाँ पे पहले सेलेक्ट कर लेंगे, then यहाँ से हम देखो ड्रैग करते हैं, जैसे ही ड्रैग करेंगे सारे डेज आ जाएंगे।
ठीक है, आप ये ट्राई करके ज़रूर देखना, जैसे आप करोगे तो आपका एक्यूरेट एकदम सही आएगा। एक परसेंट भी मिस्टेक की कोई चांस नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर कभी मिस्टेक नहीं करता। मिस्टेक करना ह्यूमन बीइंग का काम है, मशीन का नहीं। और मैंने आपको अभी पढ़ाया था कल की क्लास में कि जो कंप्यूटर है वो एक मशीन है। ठीक है, अभी देखो थर्ड प्रैक्टिकल है हमारा, इसमें हमारे सब्जेक्ट कोई थर्ड प्रैक्टिकल है। इसमें क्या दे रखा है, हमारे सब्जेक्ट दे रखे हैं ए बी सी, ये तीन स्टूडेंट्स हैं, उनके तीन सब्जेक्ट यानी कंप्यूटर, मैथ और साइंस में उनके मार्क्स दे रखे हैं। ए के कंप्यूटर में फिफ्टी, मैथ्स में फोर्टी, साइंस में फोर्टी फाइव। बी के कंप्यूटर में फोर्टी फाइव, मैथ्स में फोर्टी फाइव, साइंस में फोर्टी। डी के सॉरी सी के कंप्यूटर में फिफ्टी, मैथ्स में फोर्टी फाइव एंड साइंस में थर्टी फाइव। अब किस तरीके से हम इसका टोटल करेंगे, ठीक है, कैसे, वैसे अब यहाँ तो थ्री सब्जेक्ट दे रखे हैं, हो सकता है किसी के सब्जेक्ट ना देकर उसके हमारे, अच्छा हमने जैसे सेवेंटी आइटम परचेज किए मार्केट से, सेवेंटी आइटम का हमें सम करना है तो वो तो बहुत टिपिकल हो जाएगा, मैनुअली करना तो बहुत मुश्किल होता है। तो कंप्यूटर क्या है, हमें कैलकुलेटर भी अवेलेबल कराता है, ठीक है, कंप्यूटर कैलकुलेटर तो हमारे घर पे भी होता है, लेकिन हमारे पास क्या होता है, कंप्यूटर में एम एस एक्सेल होता है, यहाँ पे हम इजीली सम कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे सैलरीज वगैरह बनाने में हमारा एम एस एक्सेल बहुत काम आता है और एम एस एक्सेल हर व्यक्ति के काम आता है, ठीक है, कंप्यूटर का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम जैसे ए का करेंगे सम, ठीक है, ए का किस तरीके से करेंगे, कंप्यूटर, मैथ और साइंस तीनों में उसके कैसे करेंगे, तीनों सब्जेक्ट को हम सबसे पहले क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखो ऑटो सम आपको शो हो रहा है सबको, नहीं हो रहा है तो देखो ऑटो सम दिख गया, टॉप पे राइट हैंड साइड में ऑटो सम पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली देखो इसके नंबर आ गए, मार्क्स आ गए इसके कि तीनों सब्जेक्ट में मिला के ए के कितने हैं। अब हम बी और सी के कैसे निकालेंगे, इसको हम करेंगे और then इसको क्या कर लेंगे, हम ड्रैग कर लेंगे। ये देखो मैंने ड्रैग किया, अब बी और सी के भी, ठीक है, ये बी और सी के भी आ गए हैं मार्क्स। इस तरीके से हम तीन सबके मार्क्स निकाल सकते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी, सेवेंटी, एट्टी कितने भी स्टूडेंट्स हों सबका ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो फॉर्मूला आ गया, मैंने आपको बताया था एम एस एक्सेल में कि हम किसी भी फॉर्मूले का जब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इक्वल का साइन लगाते हैं, इक्वल। अब सम का फॉर्मूला है तो सम ब्रैकेट में करके बी टू से लेकर बी फोर तक हमें लेना है। बी टू से लेकर देखो बी टू क्या हुआ, बी टू से लेकर बी फोर तक लिया है हमने, इसलिए ये इसका दिखा रहा है, ये ए का दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर इसका जाएंगे तो सी टू से सी फोर, इसका जाएंगे तो डी टू से डी फोर, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, ये फॉर्मूला भी हम यूज़ कर सकते हैं, फॉर्मूले की जगह हम ऑटो सम का भी यूज़ कर सकते हैं और ड्रैग करके भी हम सम कर सकते हैं। तो ये हमारे तीनों प्रैक्टिकल हो गए हैं। ये हमारा हो गया है प्रोजेक्ट वर्क। मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगी, वो उसमें से देखकर आपको प्रोजेक्ट वर्क कंप्लीट करना है।
Thank you class.